हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आई हो बहुत अच्छे होंगे और क्लासेस को एंजॉय कर रहे होंगे। आज हम लोग पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी तंत्र के बेहतरीन प्रश्नों को सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं आज आप लोग क्या परफॉर्मेंस करेंगे। लंबा समय हो चुका है, ये सारे प्रश्न मैंने क्लास में सॉल्व कराया है और ये सारे कॉन्सेप्ट आप लोगों का मैंने क्लियर करवाया है। फिर भी देखते हैं आप लोगों को सारी चीज़ें याद हैं या आप लोग सब कुछ भूल चुके हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के प्रश्न की। और आज आपका पहला प्रश्न है, ब्राज़ील में आयोजित पृथ्वी शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे के संदर्भ में सत्य कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, यह जैव विविधता के संरक्षण हेतु विश्व समुदाय द्वारा किया गया प्रथम सम्मेलन है। दूसरा है, इसका उद्देश्य जैव विविधता के घटकों का सतत उपयोग व लाभों को निष्पक्ष और एक समान प्रकार से साझा करना है। तीसरा है उपरोक्त दोनों और चौथा है इनमें से कोई नहीं। फटाफट उत्तर देंगे बच्चा लोग कि ब्राज़ील में आयोजित पृथ्वी शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे के संदर्भ में सत्य कथन कौन सा है, आपको ये बताना है। आपके सामने है चार ऑप्शन और आपको बताना है सही उत्तर। का ये प्रश्न आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट है और याद रखिएगा आयोग के द्वारा पूछे हुए भी हैं, तो निश्चित ही आप लोगों के लिए कितने इंपॉर्टेंट हैं आप सभी को पता है। तो क्या सत्य हो जाएगा बच्चा लोग? निश्चित आप सभी को पता होगा कि जो सत्य है वो है आपका ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि दोनों बातें बिल्कुल करेक्ट हैं। ब्राज़ील में आयोजित जो पृथ्वी शिखर सम्मेलन था जो उन्नीस सौ बानवे में आयोजित हुआ था ब्राज़ील के रियो डी जनेरियो में, इसके बारे में बिल्कुल सही है कि यह जैव विविधता के संरक्षण हेतु विश्व समुदाय द्वारा किया गया प्रथम सम्मेलन था। इसका उद्देश्य जैव विविधता के घटकों का सतत उपयोग व लाभों को निष्पक्ष और एक समान प्रकार से साझा करना था। एकदम सिंपल सा और बहुत ही शानदार प्रश्न था जो आप सभी को पता है कि दोनों बातें बिल्कुल करेक्ट हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, जैव विविधता संरक्षण के स्वास्थानीय संरक्षण विधि के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन है स्वा अच्छा कौन सा कथन है जो आपका सत्य है? यहाँ पे देखिए कूट है, कूट की सहायता से उत्तर देना है, ध्यान दीजिएगा। पहले कथन देख लेते हैं फिर आपको कूट हम दिखा देंगे। पहला ऑप्शन है, इसके अंतर्गत जीव जंतुओं एवं वनस्पतियों का संरक्षण उनके प्राकृतिक आवास में ही किया जाता है। दूसरा कह रहा है, इस विधि द्वारा एक विशेष क्षेत्र में एक ही प्रजाति का संरक्षण किया जाता है। तीसरा कह रहा है, स्वस्थानीय संरक्षण व स्व व स्थानीय संरक्षण विधि की अपेक्षा सस्ता व आसान होता है।
तीसरा कह रहा है इसके अंतर्गत राष्ट्रीय उद्यान, अभ्यारण्य तथा आरक्षित जैव मंडल का निर्माण किया जाता है। अब बताएंगे बच्चा लोग स्वस्थानीय संरक्षण के अंतर्गत कौन कौन सी चीज़ें आपकी आएंगी या जैव विविधता संरक्षण के स्वस्थानीय संरक्षण विधि के बारे में कौन सी बातें हैं जो सत्य हैं। आपके सामने है ऑप्शन, आपने ऑप्शन को पढ़ लिया है। अब मैं आप लोगों को कूट दिखा रही हूँ। ए में है पहला दूसरा, बी में है पहला तीसरा चौथा, सी में है पहला और चौथा, डी में है उपरोक्त सभी। आपने कूट देख लिया होगा। अब चलिए ऑप्शन एक बार फिर से देख लीजिए, ऑप्शन को देखिए और खुद से बता दीजिए कि आपका कौन सा है जो सत्य हो जाएगा। तो बताएंगे बच्चा लोग, बहुत ही शानदार प्रश्न है और आपका सब कुछ पढ़ा हुआ है, कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपने ना पढ़ा हो। तो क्या सत्य है आपका? पहला तो बिल्कुल सही है कि इसके अंतर्गत जीव जंतुओं व वनस्पतियों का संरक्षण उनके प्राकृतिक आवास में किया जाता है। दूसरा करा इस विधि द्वारा एक विशेष क्षेत्र में एक ही प्रजाति को संरक्षण दिया जाता है, ये सत्य नहीं है। स्वास्थानीय संरक्षण व स्थानीय संरक्षण विधि है, मतलब बाह्य स्थानीय संरक्षण विधि कह रहा स्वास्थानीय संरक्षण बाह्य होगा यहाँ पे, बाह्य स्थानीय संरक्षण विधि की अपेक्षा सस्ता व आसान है, बिल्कुल सही है। स्वास्थानीय बाह्य स्थानीय से सस्ता और आसान होता है, आप लोग को बताई हूँ। इसके अंतर्गत राष्ट्रीय उद्यान आते हैं, अभ्यारण्य आते हैं और जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र आते हैं, बिल्कुल सही है, तीनों चीज़ें आते हैं। स्वास्थानी का मतलब मैंने बताया था कि वो जो जहाँ भी निवास करता है, जिस भी क्षेत्र में रहता है, चाहे वो जंगल हो, बाग हो, बगीचा हो, उसको वहीं पे संरक्षण देना स्वास्थानी। बाह्य स्थानीय संरक्षण उसके प्राकृतिक आवास से ले जाके दूसरी जगह संरक्षण देना, जो काफ़ी महंगा भी होता है और ये थोड़ा मुश्किल काम भी होता है। तो इसलिए आपका जो सत्य नहीं है वो दूसरा नहीं सही है। पहला, तीसरा, चौथा का जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट है और वो ऑप्शन आपके ऑप्शन नंबर बी में है, इसलिए आपका पहला, तीसरा, चौथा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी देखिए, कह रहा है जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के दलों का दसवां सम्मेलन आयोजित किया गया था। बताएंगे बच्चा लोग, आपका पढ़ा हुआ है कि जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के दसवें सम्मेलन का आयोजन किया गया था, कहाँ पर किया गया था आपको ये बताना है और ये भी आपके लिए शानदार प्रश्न है। देखते हैं आप लोगों को याद है कि नहीं, क्योंकि मैं ये सारी चीज़ें पढ़ाई हूँ तो निश्चित ही आप लोगों को बिल्कुल याद होना चाहिए क्या है जो आपका सही हो जाएगा। तो क्या सत्य हो जाएगा बच्चा लोग? आसान है। आ, क्या हो गया है आपका ऑप्शन नंबर आपका थ्री बिल्कुल सही है। नगोया में ही तो हुआ था आपका दसवां संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन और ये आपका ऑप्शन नंबर जो थ्री है ये आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए, कोपेनहेगन में तो नौवां हुआ था, याद होगा आप लोगों को।
भारत का सर्वप्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा था या कौन सा है? आपको बताना है भारत का सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान यानी कि सबसे पहला नेशनल पार्क कौन सा है? कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान या जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। वेरी इजी, वेरी इंपॉर्टेंट और आप सभी को इसका उत्तर पता है। ये चीज़ मुझे पता है कि इसमें आप लोगों को कोई कन्फ्यूज़न नहीं होने वाला, क्योंकि ये बहुत लंबे समय से क्वेश्चन पूछा जाता है और एकदम आसान है, सभी को पता है कि आपका जो जिम राष्ट्रीय उद्यान है या नेशनल पार्क है, यही भारत का सबसे पहला राष्ट्रीय पार्क या उद्यान है। और इसको पहले किस नाम से जाना जाता था? हैली पार्क के नाम से जाना जाता था। हैली पार्क के नाम से जाना जाता था। इसको याद रखेंगे बच्चा लोग, काफ़ी इंपॉर्टेंट है हैली नेशनल पार्क। अगला, बाह्य स्थानीय संरक्षण के अंतर्गत शामिल हैं। अभी मैंने आपको बताया था बाह्य स्थानीय संरक्षण क्या होता है, स्वस्थानीय संरक्षण क्या होता है। तो बाह्य स्थानीय संरक्षण के अंतर्गत क्या शामिल है? आपके सामने देखिए ऑप्शन है और आपको कूट की सहायता से उत्तर देना है। चलिए बच्चा लोग दीजिएगा जवाब, आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और आसान भी है क्योंकि सब कुछ आपका पड़ा हुआ है। क्या हो जाएगा आपके कौन से हैं जो आपके आ जाएंगे आ, स्व मतलब बाह्य स्थानीय संरक्षण के अंतर्गत किसे शामिल करेंगे आप? पहला ऑप्शन है जीन बैंक, दूसरा है बॉटनिकल गार्डन, तीसरा है नेशनल पार्क और चौथा है चिड़ियाघर। आपके सामने ऑप्शन है ए में है तीसरा और चौथा, बी में है पहला और तीसरा, सी में है पहला दूसरा और चौथा, डी में है उपरोक्त सभी। बताएंगे बच्चा लोग बाह्य स्थानीय संरक्षण में आप किसे शामिल करेंगे? आपके सामने ऑप्शन भी है और आपके सामने कूट भी है और आपने सब कुछ पढ़ा भी है, तो आप लोगों को कोई समस्या नहीं होगी इसको सॉल्व करने में। तो चलिए देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं और मुझे पता है कि आप लोग गलत नहीं करेंगे क्योंकि मैंने बहुत आसानी से आपको सारी चीज़ें समझाई हैं और बहुत डिटेल में सारी चीज़ों को जो है आप लोगों के सामने मैंने रखा भी था। तो निश्चित ही बच्चा लोग आपका कौन सा ऑप्शन सही है? आपका पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा बिल्कुल करेक्ट है। पहला, दूसरा, चौथा एकदम करेक्ट है, यानी कि जीन बैंक बाह्य स्थानीय संरक्षण है, बॉटनिकल गार्डन बाह्य स्थानीय संरक्षण है, चिड़ियाघर बाह्य स्थानीय संरक्षण है, बीज बैंक बाह्य स्थानीय संरक्षण है, क्रायोजेनिक बाह्य स्थानीय संरक्षण है। सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बताया था। आपका जो नेशनल पार्क है या राष्ट्रीय उद्यान है ये स्वास्थानीय संरक्षण है। आपका वन्यजीव संरक्षण क्षेत्र भी जो होता है वो स्वास्थानीय में आता है, पहले ही बता चुकी हूँ। बायोस्फीयर रिजर्व भी स्वास्थानीय होते हैं, पवित्र उपवन भी आपके स्वास्थानीय में ही आते हैं। आ, इसके अलावा आप देखिए देख रहे थे सामूहिक आगार या सामुदायिक आगार, वो भी स्वास्थानीय संरक्षण में था। तो सब कुछ पढ़ाया है आप लोगों को और आप लोगों को भूलना बिल्कुल भी नहीं है। जब तक सिलेक्शन ना हो जाए तब तक भूलने का प्रयास बिल्कुल मत कीजिएगा। देखिए अगला क्वेश्चन।
निम्नलिखित में से कौन सी जैव विविधता के संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण रणनीति है? इसमें से कौन सी रणनीति सबसे महत्वपूर्ण है, सबसे बेहतरीन है जैव विविधता के संरक्षण के लिए, आपको वो बताना है। पहला कह रहा है जैव मंडल रिजर्व, दूसरा कह रहा है वनस्पति उद्यान, तीसरा कह रहा है राष्ट्रीय पार्क और चौथा कह रहा है जंगली जंतु अभ्यारण्य। चलिए बच्चा लोग दीजिएगा जवाब। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी जैव विविधता के संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण रणनीति है, क्या हो जाएगा आपके हिसाब से? और आप सभी को इसका उत्तर पता है कि सबसे बेहतरीन तरीका क्या होता है हमारे यहाँ या दुनिया में कहीं भी जैव विविधता को संरक्षित करने का सबसे बेस्ट जो तरीका है वो है आपका जैव मंडल रिजर्व। एक बहुत बड़े इलाके को ही जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र घोषित कर दीजिए और वहाँ के जीव जंतुओं को जो है हस्तक्षेप ना कीजिए, उनको सुरक्षा दीजिए। सबसे बड़ा होता है और सबसे बेहतरीन होता है। इसके बाद आपके वनस्पति उद्यान, राष्ट्रीय पार्क, जंगली जंतु अभ्यारण्य ये सारे हैं, लेकिन ये सबसे बड़ा होता है और ये सबसे बेहतरीन माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन है जो कि सत्य है, विचार कीजिए। पहला कह रहा है, विचार करना है आपको, आपके सामने देखिए ऑप्शन है और आप बहुत आसानी से बता सकते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा है जो सही है। पहला कह रहा है जैव विविधता हॉट स्पॉट केवल उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में स्थित है। दूसरा कह रहा है भारत में चार जैव विविधता हॉट स्पॉट अर्थात पूर्वी हिमालय, पश्चिमी हिमालय, पश्चिमी घाट और अंडमान निकोबार द्वीप है। तीसरा कह रहा है दोनों बातें सत्य हैं और चौथा कह रहा है कोई भी सही नहीं है। बहुत ही शानदार प्रश्न बच्चा लोग, याद रखिएगा आयोग का पूछा हुआ है और मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे से पढ़ाया है, तो आप लोग बिल्कुल भी गलत नहीं करेंगे। चलिए देखते हैं आप लोग क्या जवाब देने वाले हैं और मुझे पता है कि गलत नहीं करेंगे, फिर भी अगर आप लोग गलत करते हैं तो बहुत गलत बात है। क्या है आपका सही जवाब? तो याद रखेंगे बच्चा लोग, आपका जो ऑप्शन नंबर फोर है कोई भी आपका सत्य नहीं है, क्योंकि जैव विविधता हॉट स्पॉट केवल उष्णकटिबंध में नहीं होता बल्कि उपोष्ण में भी होता है। तो उष्ण और उपोष्ण दोनों आ जाएंगे, हालांकि उष्ण में ज़्यादा होता है, उपोष्ण में कम होता है। लेकिन कह रहा भारत में चार हॉट स्पॉट हैं, ये तो बिल्कुल सही है, जिसमें पूर्वी हिमालय है एकदम सही है, आपका पश्चिमी घाट है एकदम सही है, अंडमान निकोबार द्वीप है एकदम सही है, लेकिन पश्चिमी हिमालय इसमें शामिल नहीं है, इसलिए आपका गलत हो गया। चौथा जो है वो आपका सुंडालैंड या कहिए कि आपका ये सुंडालैंड का ही भाग है। चौथा अगर आप लेंगे तो इंडो बर्मा क्षेत्र हो जाएगा। पहला आपका पूर्वी हिमालय है और दूसरा आपका पश्चिमी घाट है, तीसरा सुंडालैंड है जिसमें अंडमान निकोबार शामिल है, चौथा मैंने आपको बताया था इंडो बर्मा क्षेत्र। ये चार हॉट स्पॉट आपके भारत में पाए जाते हैं। वर्तमान में कितने हॉट स्पॉट क्षेत्र हैं अगर याद है तो कमेंट कीजिएगा। वर्तमान में कितने हॉट स्पॉट क्षेत्र हैं मैंने आप लोग को पढ़ाया है। जितने हॉट स्पॉट हैं और हॉटेस्ट मतलब हॉट स्पॉट भी और होप स्पॉट भी, दोनों मैंने आप लोगों को बताया था कि जब स्थल पे जैव विविधता में ह्रास होता है तो वो हॉट स्पॉट कहलाता है, और जब जलीय पारितंत्र में जैव विविधता में ह्रास आता है तब वो हॉप स्पॉट कहलाता है। तो दोनों बातें मैंने आप लोगों को बताया है, तो आप लोगों को याद होगा, मुझे उम्मीद है। और हॉट स्पॉट शब्द का उपयोग किसने किया है सबसे पहले, तो ये नॉर्मन मायर्स ने किया था, और ये कब किया था, 1988 में। याद रखिएगा, ये भी मैं आप लोगों को क्लास में पढ़ा चुकी हूँ। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से तीन मानकों के आधार पर पश्चिमी घाट श्रीलंका एवं इंडो बर्मा क्षेत्र को जैव विविधता के प्रखर स्थलों यानी कि हॉट स्पॉट के रूप में मान्यता प्राप्त हुई है। निम्नलिखित में से कौन से तीन मानक इस संदर्भ में सही हैं? देखिए आपके सामने बहुत ही शानदार प्रश्न है, आईएएस का आया हुआ है और आप लोगों को ये सारी चीज़ें मैंने पढ़ाया है तो गलत नहीं करेंगे बच्चा लोग। चलिए बताएंगे। कह रहा है निम्न में से तीन मानकों के आधार पर पश्चिमी घाट श्रीलंका एवं इंडो बर्मा क्षेत्र को जैव विविधता का प्रखर स्थल यानी कि हॉट स्पॉट के रूप में मान्यता दिया गया है। आपको बताना है इनमें से कौन से वो आ, तीन मानक हैं जिसके आधार पर ये हॉट स्पॉट घोषित किए गए हैं। आपके सामने देखिए ऑप्शन है छः, मैं आप लोगों के सामने अब कोट और ऑप्शन दोनों कर दे रही हूँ। आपको तीन तरह मानक ढूंढना है। आपके सामने सभी ऑप्शन में तीन ही तीन ही दिया हुआ है और इसमें से कोई एक ऑप्शन है जो आपका करेक्ट है जिसके आधार पे हॉट स्पॉट घोषित किए गए हैं। देखिए आपका पहला है बहु जातीय बहुतायतता स्पीसीज रिचनेस, दूसरा है वनस्पति घनत्व, तीसरा है स्थानिकता, चौथा है मानव जाति वानस्पतिक महत्व और पांचवा है आशंका बोध, छठा है वनस्पति एवं प्राणीजात उष्ण आर्द्र पारिस्थितिकी के प्रति अनुकूलन। अब आपको बताना है कि इनमें से तीन से वो कौन से मानक है जिसके आधार पे आपके इंडो बर्मा क्षेत्र, पश्चिमी घाट, श्रीलंका के इलाके को हॉट स्पॉट क्षेत्र घोषित किया गया है। ए में है पहला, दूसरा और छठा, बी में है दूसरा, चौथा और छठा, सी में है पहला, तीसरा और पांचवा, डी में है तीसरा, चौथा और पांचवा। चलिए देखते हैं क्या जवाब देंगे आप लोग। बहुत ही शानदार प्रश्न है और बहुत ही आसान। देखते हैं क्या आप लोग करने वाले हैं। बहुत अच्छे से पढ़ाया है और क्लास में सॉल्व भी कराया है। अगर गलत करेंगे तो बहुत पिटाई होगी आप लोगों की। क्या होगा बच्चा लोग? तो चलिए आप लोगों की कुछ मदद करते हैं। हालांकि कुछ बच्चे सही करेंगे, कुछ बच्चे कंफ्यूज होंगे। तो आपका ये तो जानते हैं कि जहाँ भी आपकी जैव विविधता होगी, जहाँ भी हॉट स्पॉट होगा, वहाँ पे जातीय बहुतायतता बहुत होगी, यानी कि भिन्न भिन्न मतलब प्रजाति के पाए जाएंगे जीव, तभी तो वहाँ जैव विविधता ज़्यादा होगी। और जहाँ जैव विविधता ज़्यादा होती है उस पर खतरा आता वहीं हॉट स्पॉट होगा। यानी कि पहला तो निश्चित ही होगा। पहला देखिए इसमें भी नहीं है, पहला इसमें भी नहीं है, जातीय विविधता नहीं होगा तो हॉट स्पॉट कैसे बनेगा।
अब आप कंफर्म है कि आपका पहला एकदम सही है। वनस्पति घनत्व ऐसी कोई बात नहीं, लेकिन स्थानिकता तो होनी ही होनी चाहिए। स्थानिकता मतलब वहाँ की स्थानीय प्रजाति हो, विदेशी नहीं, स्थानीय प्रजाति। अगर विदेशी प्रजातियों को लाके जैव विविधता बढ़ाया जाता तो अमेरिका दुनिया के सभी क्षेत्रों की प्रजातियों को लाके अपने देश में रख लेता और अपने सभी क्षेत्रों को हॉट स्पॉट घोषित कर देता, लेकिन ये आसान नहीं है। स्थानीय प्रजातियों की जैव विविधता के आधार पर ही हॉट स्पॉट घोषित किए जाते हैं, तो स्थानीयता होनी ही चाहिए। आप देखिए आपका उत्तर आ गया है, क्योंकि इसमें तीन नहीं है, आपका इसमें तीन है, तो क्या हो जाएगा? आशंका का बोध आप सभी को पता है, अगर उस पर खतरा नहीं होगा जैव विविधता पे तो उसको हम हॉट स्पॉट घोषित नहीं करेंगे। जब खतरा आता है तभी वो हॉट स्पॉट होता है, अन्यथा वो जैव विविधता वाला इलाका कहलाएगा, डाइवर्सिटी कहलाएगा, मेगा डाइवर्सिटी कहलाएगा, लेकिन हॉट स्पॉट नहीं कहलाएगा। तो कुछ हो ना हो आशंका का बोध तो होना ही चाहिए, पांचवा तो होना ही चाहिए। अगर आप यही पहले ढूंढ लेते कि पांचवा तो होना ही चाहिए, तब भी आपका ये और आपका बी दोनों हट जाता और फिर आप फिफ्टी फिफ्टी पे आ जाते हैं। तो ये तीन बातें याद रखिएगा, ये मस्ट हैं। स्थानिकता होनी चाहिए, आशंका मतलब यानी कि उसको खतरा होना चाहिए कि हाँ वो विलुप्त हो सकता है, उस पर नुकसान आ सकता है, और प्रजातियों की जातियों की विविधता होनी चाहिए बच्चा लोग। तो आपका ऑप्शन नंबर थ्री एकदम करेक्ट है। देखने में भारी भरकम लेकिन बहुत आसान प्रश्न। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी आपका पड़ा हुआ है, मानव एवं जैव मंडल कार्यक्रम जिसको कहा जाता है मैब के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कह रहा है इस कार्यक्रम की शुरुआत 1971 में आईयूसीएन द्वारा किया गया, क्या ये बात सत्य है? दूसरा कह रहा है इस कार्यक्रम का उद्देश्य जैव विविधता संरक्षण के लिए तकनीकी अध्ययन और आकलन को प्रोत्साहन करना था। तीसरा कह रहा है जैव मंडल आगार क्षेत्र की अवधारणा का विकास मैब के अंतर्गत हुआ। और चौथा कह रहा है मैब द्वारा अगस्त्यामलाई जैव मंडल को 2016 में विश्व जैव मंडल आगार का दर्जा दिया गया है। आपको बताना है इसमें से कौन सा है जो कि आपका सत्य हो जाएगा। आपको सत्य बताना है। और आप देखिए आपके सामने है कूट, ए में है पहला, दूसरा, तीसरा, बी में है दूसरा और चौथा, सी में है केवल दूसरा, डी में है आपका दूसरा, तीसरा और चौथा। आप कूट देख चुके हैं। अब एक बार फिर से हम लोग ऑप्शंस को देख लेते हैं। आपके ऑप्शंस क्या क्या हैं, क्या क्या हो जाएगा। पहला करा इस कार्यक्रम की शुरुआत 1971 में आईयूसीएन द्वारा किया गया था। बताएँ क्या ये बात सत्य है? क्या मैब की जो शुरुआत है ये आईयूसीएन द्वारा किया गया था? क्या आपको याद है ये सारी बातें? मैंने आप लोगों को क्लास में ये पढ़ाया था और उस समय आप लोगों ने क्वेश्चन जब सॉल्व किया था तब इसको एकदम करेक्ट किया था। देखते हैं आप लोग आज आप लोगों को चीज़ें याद हैं या नहीं याद है।
तो क्या हो जाएगा बच्चा लोग, आपके हिसाब से यहाँ पे क्या होना चाहिए था? तो निश्चित ही आप सभी को ये याद होना चाहिए कि आपका ये जो चलाया गया है मैप, ये आयु मतलब आई यू सी एन के द्वारा नहीं चलाया गया है, इसलिए आपका ये सत्य नहीं हो सकता है। दूसरा आपका जो है ये बिल्कुल सही है, जैवमंडल आगार क्षेत्र, मतलब दूसरा जो है इस कार्यक्रम का उद्देश्य जैव विविधता संरक्षण के लिए तकनीकी अध्ययन और आकलन को प्रोत्साहन करना सही है। तीसरा भी आपका सही है कि आपका जैव मंडल आगार क्षेत्र की अवधारणा का विकास मैब के अंतर्गत हुआ और मैब मैब द्वारा अगस्ता मलाई जैव मंडल को 2016 में विश्व जैव मंडल आगार घोषित किया गया है या दर्जा दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही है, दूसरा, तीसरा और चौथा एकदम करेक्ट है, आपका पहला सही नहीं है। अगर याद है तो फटाफट बताइए कि ये जो कार्यक्रम है ये कौन चला रहा था। अगर आप लोग नहीं उत्तर देंगे तो मैं इसका उत्तर अभी थोड़ी देर के बाद आपको दे दूंगी। अगला क्वेश्चन देखिए, सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है बच्चा लोग? सामने आपके ऑप्शन है, पहला है शांत घाटी, दूसरा है कश्मीर, तीसरा है सुरमा घाटी और चौथा है फूलों की घाटी। चलिए दीजिएगा जवाब, शानदार प्रश्न है और आप सभी को इसका उत्तर पता होना चाहिए। निश्चित ही बहुत आसान लेकिन इम्पॉर्टेंट है, because इसको एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि भारत में सबसे ज़्यादा जैव विविधता पश्चिमी घाट में पाया जाता है। पश्चिमी घाट में सबसे ज़्यादा विविधता कहाँ पाया जाता है? शांत घाटी में। इतनी ज़्यादा जैव विविधता है यहाँ पे, इतना घना वन है, इतना ज़्यादा मतलब यहाँ पे प्रजातियों की विविधता है कि यहाँ मानव का आवागमन बहुत कम है और मानव का आवागमन ना होने के कारण ये क्षेत्र बहुत शांत रहता है, साइलेंट रहता है। इसीलिए इसको शांत घाटी, मूक घाटी या इसको कहा जाता है साइलेंट वैली। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा जैव विविधता है पश्चिमी घाट में। अगला क्वेश्चन, भारत में जैव विविधता के ताप स्थल हैं। भारत में हॉट स्पॉट कौन सा है? चार हैं, चारों का नाम मैंने आज ही की क्लास में बताया है कि चार आपके स्थल हैं जिनको हॉट स्पॉट कहा जाता है। अब उसमें से आपको बताना है कि कौन से हॉट स्पॉट आपके हैं। तो पहला कह रहा है हिमालय व पूर्वी घाट, दूसरा कह रहा है पश्चिमी हिमालय व सुंदरबन, तीसरा कह रहा है पूर्वी हिमालय व पश्चिमी घाट, चौथा कह रहा है पूर्वी हिमालय व शांत घाटी। तो अब तो आप लोग बिल्कुल भी गलत नहीं करेंगे क्योंकि ये सारी चीज़ें आपकी हो चुकी हैं। तो क्या हो जाएगा बच्चा लोग? तो निश्चित ही इसमें समस्या आप लोगों को बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि मैं ये पढ़ाई हूँ कि आपका जो पूर्वी हिमालय है, पश्चिमी घाट है, सुंडालैंड जिसमें अंडमान निकोबार द्वीप समूह आता है, और चौथा आपका होता है इंडो बर्मा क्षेत्र। आज ही की क्लास में बताई हूँ तो ये आप लोगों को पता है, इसमें आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगा। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, काफ़ी शानदार है, आपको बताना है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन है जो सत्य है। पहला कह रहा है हॉट स्पॉट की संकल्पना स्वास्थानी विधि के अंतर्गत की गई है। दूसरा कह रहा है हॉट स्पॉट क्षेत्र में 1500 से अधिक स्थानिक संवहनीय पौधों की प्रजातियां होनी चाहिए।
तीसरा कह रहा है जिन हॉट स्पॉट क्षेत्रों में स्थानिक प्रजातियों की प्रचुरता पाई जाती है वे क्षेत्र अत्यधिक हॉट स्पॉट क्षेत्र कहलाते हैं। चौथा कह रहा है भारत स्थित सुंडालैंड हॉट स्पॉट को 2013 में विश्व आरक्षित जैवमंडल घोषित किया गया है। आपको सत्य कथन बताना है और आपके सामने देखिए ऑप्शन भी है और कूट भी। अब आपको कूट और ऑप्शन की सहायता से उत्तर दे देना है। चलिए बच्चा लोग दीजिएगा जब आप। बहुत ही शानदार प्रश्न है। ए में है पहला तीसरा, बी में है तीसरा चौथा, सी में है पहला तीसरा चौथा, डी में है कि सभी। देखते हैं आप लोग क्या जवाब देने वाला है इसका, क्योंकि शानदार प्रश्न है और एकदम अंडरस्टैंडिंग का है, हार्ड बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि आपका पढ़ा हुआ है। जब पढ़ा हुआ नहीं रहते हैं तो चीज़ें हार्ड लगती हैं, लेकिन जब पढ़ी हुई रहें तो हार्ड नहीं लगती हैं। तो निश्चित बच्चा लोग याद रखेंगे आपकी सारे बातें बिल्कुल करेक्ट हैं। हॉट स्पॉट की संकल्पना स्वास्थानीय विधि के अंतर्गत आता है। अभी मैंने कहा कि स्वास्थानीय प्रजातियां होनी चाहिए, स्थानीय प्रजातियां होनी चाहिए और हॉट स्पॉट क्षेत्र पंद्रह यहाँ पे क्या होने चाहिए, कम से कम पंद्रह सौ से अधिक स्थानिक संवहनीय पौधों की प्रजातियां होनी चाहिए। और जिन हॉट स्पॉट क्षेत्रों में स्थानिक प्रजातियों की प्रचुरता पाई जाती है उसे हॉटेस्ट हॉट स्पॉट या अत्यधिक हॉट स्पॉट क्षेत्र कहा जाता है। और आपका सुंडा लैंड हॉट स्पॉट को 2013 में विश्व आरक्षित जैवमंडल आगार घोषित किया गया है। सारी बातें आपकी एकदम से करेक्ट हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी आपको कोट की सहायता से उत्तर देना है। आपके सामने क्वेश्चन भी है, ऑप्शन भी है और कोट भी। चलिए दीजिएगा जवाब। प्रश्न है, वन्य जीव अधिनियम 1972 के अनुसार किसी व्यक्ति द्वारा विधि द्वारा किए गए कतिपय उपबंधों के सिवाय निम्नलिखित में से कौन सा या से प्राणी का शिकार नहीं किया जा सकता। वन्य जीव अधिनियम 1972 मैंने आपको बताया था, इसमें छह श्रेणियां हैं। प्रथम और द्वितीय श्रेणी में जिन जीवों को रखा जाता है आप उसका शिकार बिल्कुल नहीं कर सकते, उनका अवैध तस्करी, उनका व्यापार नहीं कर सकते, चाहे वो जीव हो या वनस्पति। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके लिए कठोर सज़ा का प्रावधान किया गया है। तो इन छह श्रेणियों में से आपका बता रहा है कि ये वन्य जीव अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अनुसार किसी व्यक्ति द्वारा विधि द्वारा किए गए कतिपय उपबंधों के सिवाय जो है कौन से प्राणी का शिकार नहीं किया जा सकता है। कह, पहला कह रहा है घड़ियाल, दूसरा कह रहा है भारतीय जंगली गधा, तीसरा कह रहा है जंगली भैंसा। अब आपको बताना है ए में है केवल पहला, बी में है दूसरा तीसरा, सी में है पहला तीसरा, डी में है पहला दूसरा तीसरा। चलिए बच्चा लोग देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं। और ये भी काफ़ी शानदार प्रश्न है। मैंने आप लोगों को पढ़ाया है कि कौन-कौन से जीव हैं जिनको आईयूसीएन ने फर्स्ट सूची में रखा है, या कहिए कि उन्होंने उसको अति संकटग्रस्त या संकटग्रस्त में रखा है। और अगर आपके भारत के वन्यजीव अधिनियम में पहले और दूसरे में है तो निश्चित उनको संरक्षण बेहतरीन तरीके का मिलेगा।
तो याद रखेंगे ये सभी हो जाएगा। घड़ियाल भी है, जंगली गधा भी है और आपका जंगली भैंसा भी है। इन तीनों का शिकार आप नहीं कर सकते हैं, इन तीनों के शिकार पर बैन है, प्रतिबंधित है। ऑप्शन नंबर डी आपका एकदम करेक्ट है। कह रहा है निम्नलिखित रक्षित क्षेत्रों पर विचार कीजिए। आपके सामने क्षेत्र हैं, इन पर विचार करना है और आपको बताना इनमें से कहाँ पर आपके बाघ हैं, इनमें से कहाँ पे आपके बाघों को संरक्षण दिया गया है। मैं थोड़ा सा और ऊपर कर दे रही हूँ, आप लोगों को देखने में समस्या होती है। तो इसमें से आपको बताना है कहाँ कहाँ पे आपके बाघ को संरक्षण दिया गया है, बाघ को संरक्षण दिया गया है। बताएंगे बच्चा लोग कहाँ कहाँ पे बाघ को संरक्षण दिया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पहला कह रहा है बांदीपुर, दूसरा कह रहा है भीतरकनिका, तीसरा कह रहा है मानस, चौथा कह रहा है सुंदरबन। ए में कह रहा है पहला दूसरा, बी में कह रहा है पहला तीसरा चौथा, सी में कह रहा है दूसरा तीसरा और चौथा, डी में कह रहा है कि सभी। चलिए उत्तर दीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में बार बार पूछा हुआ है, इंडिविजुअल भी पूछा है और कोर्ट में भी पूछा है और आजकल कोर्ट वाले क्वेश्चन ज़्यादा आने लगे हैं, इसलिए पढ़ाई को थोड़ा सा बेहतर तरीके से करना है ताकि कोर्ट वाले प्रश्नों को सॉल्व करने में समस्या ना हो। तो चलिए देखते हैं आप लोग क्या जवाब देने वाले हैं। तो निश्चित ही बच्चा लोग, अगर आपको याद होगा तो मैंने आपको बताया था कि जो आपका भीतरकनिका है ये आपका किसके लिए प्रसिद्ध है? ये शेर के लिए तो बिल्कुल भी प्रसिद्ध नहीं है, ये घड़ियालों के प्रसिद्ध है, तो इसलिए ये नहीं हो सकता। आप दो हटा दीजिए, देखिए आपका दो हटाते ही उत्तर आ गया है। आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। बांदीपुर में भी बाघों को संरक्षण दिया जाता है, मानस में भी और सुंदरबन में भी। केवल और केवल आपका दूसरा नहीं होगा। आप बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन। हिमालय पर्वत प्रदेश जातीय विविधता के दृष्टि से अत्यंत समृद्ध है। इस समृद्धि के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारण सबसे उपयुक्त है? बताएंगे बच्चा लोग। कह रहा है हिमालय पर्वत प्रदेश जातीय विविधता की दृष्टि से अत्यंत समृद्ध है। इस समृद्धि के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारण सबसे उपयुक्त है? पहला कह रहा है यह यहाँ अधिक वर्षा होती है जो प्रचुर वनस्पति वृद्धि को बढ़ावा देती है। दूसरा कह रहा है यह विभिन्न जैव भौगोलिक प्रदेशों का संगम है। तीसरा कह रहा है इस क्षेत्र में विदेश तथा आक्रामक जातियां प्रवेश नहीं कर पाई हैं। चौथा कह रहा है यह मनुष्य यहाँ मनुष्य का कम हस्तक्षेप है। बताएंगे बच्चा लोग, जो आपका हिमालय का पर्वतीय प्रदेश है यहाँ पे जातीय विविधता बहुत ज़्यादा पाई जाती है, बहुत समृद्ध है। इस समृद्धि के लिए कौन सा सबसे महत्वपूर्ण रीज़न है, क्यों यहाँ पे इतनी ज़्यादा जा, जातीय विविधता या जैव विविधता पाया जाता है, आपको ये बताना है। और ये भी आपके लिए काफ़ी शानदार प्रश्न है। चलिए दीजिएगा, देखते हैं क्या उत्तर देने वाले हैं आप लोग। निश्चित ही आप लोगों को गलत नहीं करना है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है और मैंने ये सारी चीज़ें पढ़ाई भी हैं। तो क्या हो जाएगा बच्चा लोग, तो याद रखेंगे आपका जो ऑप्शन नंबर टू है बिल्कुल सही है। यह विभिन्न भौगो जैविक भौगोलिक प्रदेशों का संगम है। यह विभिन्न जैविक भौगोलिक प्रदेशों का संगम है, इसीलिए यहाँ पे सबसे ज़्यादा जैव विविधता मतलब यानी कि बहुत ज़्यादा समृद्ध जैव विविधता देखने को मिलता है। ऐसा कोई बात नहीं कि यहाँ मतलब जो है अधिक वर्षा होती है इसलिए ऐसा है, ऐसी भी कोई बात नहीं है। विदेशी प्रजातियों या जातियों से कहाँ कौन सा क्षेत्र बसता है और मनुष्य कहाँ ना पहुँच जाए, यानी कि केवल और केवल आपका दूसरा सही है, बाकी बातें सत्य नहीं है या सटीक बात नहीं कर रहे हैं। अगला कह रहा है भारत में यदि कछुए की एक एक जाति को वन्यजीव अधिनियम सूची बहत्तर के एक में रखा जाता है तो संरक्षित घोषित किया जाता है, तो इसका क्या मतलब है? अभी मैंने आज बताया है कि वन्यजीव संरक्षण अधिनियम जो उन्नीस सौ बहत्तर आया है, छः सूचियाँ जारी करता है। पहला दूसरा सूची जो है आपको अभी बताया है। तो अगर किसी जीव को सूची एक में रखा जा रहा है, मान लीजिए कछुए की कोई प्रजाति है उसको सूची एक में रख दिया गया, तो इसका क्या मतलब आया? पहला कह रहा है इससे संरक्षण का, इससे संरक्षण का वही स्थान प्राप्त है जैसा कि बाघ को, यानी कि इसको संरक्षण का वही स्थान प्राप्त है जैसा कि बाघ को। दूसरा कह रहा है इसका अब वन्य क्षेत्र में अस्तित्व समाप्त हो गया है, कुछ प्राणी बन, बंदी संरक्षण के अंतर्गत हैं, अब उनकी विलोपन को रोकना संभव है, मतलब असंभव है, यानी कि संभव नहीं है। तीसरा कह रहे हैं भारत के विशेष क्षेत्र में स्थानिक है। चौथा कह रहा है बी और सी दोनों सही हैं। अब आप बताएँगे कि कौन सा है जो आपका सत्य हो जाएगा। शानदार प्रश्न है, देखते हैं आप लोग इसका क्या उत्तर देने वाले हैं। और ये बिल्कुल अंडरस्टैंडिंग का है तो बहुत आसानी से बता सकते हैं। अगर आप इसको बताना चाहें तो बहुत आसानी से एलिमिनेट करके आप उत्तर को निकाल सकते हैं कि आपका कौन सा है जो सत्य हो जाएगा। तो देख लीजिए आपका पहला ऑप्शन भी आपका कौन सा सत्य हो जाएगा बच्चा लोग, केवल और केवल जो सत्य है वो आपका पहला ही सही होगा। क्यों केवल पहला सही होगा? क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया था कि आपका जो ये कह रहा है कि असंभव है नहीं, वो संख्या घट गई है, इसीलिए सूची एक और दो में रखा गया है ताकि वो विलुप्त ना हो जाए। ऐसा नहीं कि वो विलुप्त हो चुके हैं, ऐसा भी नहीं है कि वो बिल्कुल अब उनको बचा नहीं सकते, उनकी संख्या बढ़ा नहीं सकते, नहीं, अभी तो उनको संरक्षण दिया गया है, उनकी संख्या घट गई है, वो खतरे के दायरे में आ चुके हैं, तो असंभव है ऐसी कोई बात नहीं है, केवल और केवल पहला सही है। इससे मतलब इसको ऐसा संरक्षण दिया जाएगा जैसा बाघ को दिया जाता है, क्योंकि बाघ को भी सूची फर्स्ट में ही रखा गया है। तो आपका पहला सही है, दूसरा नहीं सही है, और अगर दूसरा सही नहीं है तो चौथा भी सही नहीं होगा। और यह भारत के विशेष क्षेत्र में स्थानिक है, तो ऐसी भी कोई बात नहीं है। आपका जो पहला है यही सटीक है कि हाँ आप उसको ऐसा संरक्षण देंगे जैसा कि बाघ को दे रहे हैं, और उसके प्रजनन और उसकी संख्या और बाकी चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा, उसका कोई शिकार नहीं करेगा, व्यापार नहीं करेगा, ये सारी चीज़ें होंगी।
अगला क्वेश्चन देखिए, जैव विविधता के साथ साथ मनुष्य के परंपरागत जीवन के संरक्षण के लिए सबसे महत्वपूर्ण रणनीति निम्नलिखित में से किस एक की स्थापना करने में निहित है? बहुत ही शानदार प्रश्न है। कह रहा है जैव विविधता के साथ साथ मनुष्य के परंपरागत जीवन के संरक्षण के लिए सबसे महत्वपूर्ण रणनीति निम्नलिखित में से किस एक की स्थापना करने में निहित है? पहला ऑप्शन है वन्य जीव, वन्य प्राणीजात का बंध प्रजनन। दूसरा कह रहा है बाघ अभ्यारण्य का रखरखाव। तीसरा कह रहा है स्वदेशी उपग्रह दिक चालन प्रणाली और चौथा कह रहा है राष्ट्रीय राजमार्ग। अच्छा नहीं, यहाँ पे जो है ऑप्शन कुछ चेंज हो गया है, मैं यहाँ पे ऑप्शन दे दे रही हूँ आप लोगों को। सबसे महत्वपूर्ण क्या होगा, तो यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा मुझे ऑप्शन। आपका जो ऑप्शन नंबर है वो कह रहा है कि वनस्पति उद्यान, वनस्पति उद्यान। दूसरा कह रहा है आपका जैव मंडल राज आरक्षित क्षेत्र, जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र, आप लोग समझ रहे होंगे। तीसरा है अभ्यारण्य, तीसरा है अभ्यारण्य, अभ्यारण्य और चौथा है कोई नहीं, कोई नहीं। अब बताएंगे बच्चा लोग, जैव विविधता के साथ साथ मनुष्य के परंपरागत जीवन के संरक्षण के लिए सबसे महत्वपूर्ण रणनीति कौन सी हो सकती है? आपका वनस्पति उद्यान हो सकता है, या जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र हो सकता है, या राष्ट्रीय उपवन हो सकता है, या वन्यजीव अभ्यारण्य हो सकता है। आपके हिसाब से कौन हो सकता है? सबसे बढ़िया तरीका कहीं पर मनुष्यों को भी और वहाँ की जैव विविधता के साथ साथ मनुष्य के परंपरागत जीवन को भी, दोनों को संरक्षण दिया जाए। तो मैंने आज ही आपको बताया, इसके लिए सबसे बढ़िया जो होता है वो होता है आपका जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र, जो बहुत बड़े इलाके को ही कवर कर लिया जाता है, जिसके अंतर्गत जनजातियां जो रहती हैं उनको भी संरक्षण दिया जाता है, उनकी परंपराओं को भी संरक्षण दिया जाता है, वहाँ की वनस्पति और जीव जंतुओं सबको संरक्षण दिया जाता है। इसलिए सबसे अच्छा जो होता है वो जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र होता है। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, पारिस्थितिकी संवेदी क्षेत्र के संदर्भ में कौन सा कथन है जो सही है? पारिस्थितिकी संवेदी क्षेत्र इको सेंसिटिव जोन पढ़ाया है मैंने आप लोगों को कि इको सेंसिटिव जोन या पारिस्थितिकी संवेदी क्षेत्र के बारे में क्या सही है। पहला कह रहा है पारिस्थितिकी संवेदी क्षेत्र वे क्षेत्र हैं जिन्हें वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के अधीन घोषित किया गया। दूसरा कह रहा है पारिस्थितिकी संवेदी क्षेत्र को घोषित करने का प्रयोजन है उस क्षेत्र में केवल कृषि को छोड़कर सभी मानव क्रियाकलाप पर प्रतिबंध लगाना। तीसरा कह रहा, अच्छा नेक्स्ट कह रहा है आपका ए केवल पहला, बी कह रहा केवल दूसरा, सी कह रहा है कि पहला दूसरा, डी कह रहा है कि कोई नहीं। चलिए यहाँ आप आसानी से अब उत्तर दे सकते हैं। आपको बताना है केवल पहला सही है, केवल दूसरा सही है, या दोनों सही है, या कोई भी सही नहीं है।
काफ़ी आसान है और आप लोगों के लिए कॉमन सेंस का है, क्योंकि मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ कि इको सेंसिटिव जोन किसे कहते हैं। तो अगर याद होगा तो मैंने आपको बताया था कि इको सेंसिटिव जोन आपको पता ही चला पर्यावरण की बात कर रहा है और पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब आया है? 1986 में आया है। तो ये वन्यजीव संरक्षण अधिनियम बहत्तर नहीं है, बल्कि यहाँ पे आप कर दीजिए उन्नीस सौ छियासी। तो ये पूरा का पूरा स्टेटमेंट एकदम सही है कि पारिस्थितिकी संवेदी क्षेत्र वे क्षेत्र हैं जिन्हें पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के अधीन घोषित किया गया है। तो इसलिए आपका ये पहला गलत हो गया। दूसरा कह रहा है कि पा, पारिस्थितिकी संवेदी क्षेत्र को घोषित करने का प्रयोजन है कि उस क्षेत्र में कृषि को छोड़कर नहीं, कोई गतिविधि नहीं होगी, वहाँ पे कोई भी गतिविधि नहीं होगी, चाहे वो कृषि हो या पेड़ों का काटना हो या भूमि जल का दोहन हो या होटल खोलना हो या कोई रिजॉर्ट वहाँ पे आपको स्थापित करना है, कोई भी काम आप वहाँ ऐसा नहीं कर सकते हैं। किसी भी पार्क और जो आपके अभ्यारण्य होते हैं उनके चारों तरफ 10 किलोमीटर जो एरिया होता है उसी को इको सेंसिटिव जोन कहते हैं। 10 किलोमीटर के एरिया को इको सेंसिटिव जोन कहते हैं, नेशनल पार्क और वन्यजीव अभ्यारण्य के आसपास के इलाके को, ताकि वहाँ के वन्य जीवों और वनस्पतियों को संरक्षण दिया जा सके। और इस 10 किलोमीटर में ना तो आप पानी का दोहन करेंगे, ना होटल खोलेंगे, ना तो वहाँ पे आप जो है कोई रिजॉर्ट स्थापित करेंगे, ना पेड़ काटेंगे और ना खेती करेंगे, कुछ भी नहीं करेंगे, सब कुछ बैन रहता है। तो आपका क्या हो गया, दोनों बातें एकदम करेक्ट है, मतलब गलत है, ना तो पहला ना तो दूसरा, कोई नहीं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका एकदम सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी बहुत ही बढ़िया है। कोर्ट की सहायता से आपको उत्तर देना है, कौन सा कथन है जो कि सत्य है, आपको सत्य बताना है। चलिए दीजिएगा जवाब, आपके सामने देखिए ऑप्शन भी है। कह रहा है राष्ट्रीय उद्यान की, राष्ट्रीय उद्यान, यहाँ पे ये फोर कहाँ से आ गया, आपको बताना है राष्ट्रीय उद्यान की सीमा रेखा विधान से परिभाषित होता है। क्या राष्ट्रीय उद्यान की सीमा रेखा यानी कि उसकी परिधि, उसका विस्तार विधान से परिभाषित होती है। दूसरा कह रहा है आरक्षित जैव क्षेत्र की घोषणा वनस्पति जात और प्राणी जात की कुछ विशिष्ट जातियों के संरक्षण के लिए की जाती है। तीसरा कह रहा है वन्यजीव अभ्यारण्य में सीमित जीवीय हस्तक्षेप की अनुमति होती है। आपको कूट की सहायता से उत्तर देना है। पहला कह रहा है केवल पहला, मतलब ए में कह रहा है कि पहला, दूसरा तीसरा, बी में कह रहा है पहला और तीसरा, और आपका डी सी में कह रहा है पहला दूसरा तीसरा, और आपका अच्छा डी में भी वही हो गया। यहाँ पे यहाँ पे सिर्फ पहला कर देते हैं। चलिए दीजिएगा जवाब बच्चा लोग, क्या हो जाएगा आपके हिसाब से।
तो क्या सत्य है? आपका ऑप्शन जो है वो आपका ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, पहला और तीसरा। पहला और तीसरा आपका सत्य हो जाएगा। क्योंकि मैंने आपको बताया था कि राष्ट्रीय उद्यान की सीमाओं में अगर बदलाव, कहीं अगर राष्ट्रीय उद्यान या आपके अभ्यारण्य घोषित करना है तो राज्य की सरकार उसको सीधा घोषणा कर सकती है, सिर्फ एक प्रस्ताव ला करके। उसको कोई भी मतलब जो है संसद में कुछ भी करना नहीं है, यानी कि अपनी विधानसभा में कोई पारित नहीं करवाना है, सीधा वो कह सकती है कि ये क्षेत्र जो है राष्ट्रीय उद्यान होगा या ये क्षेत्र अभ्यारण्य होगा। लेकिन अगर उस राष्ट्रीय जो उद्यान है या अभ्यारण्य है उसकी सीमा में बदलाव करना चाहती है, उसको बड़ा करना चाहती है, छोटा करना चाहती है, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, विधानसभा में प्रस्ताव पारित करवाना पड़ेगा। तो पहला बिल्कुल सही है। दूसरा कह रहा है कि आरक्षित क्षेत्रों की घोषणा वनस्पति जात और प्राणी जात कुछ विशिष्ट जातियों के संरक्षण के लिए किया जाता है। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है कि जो आरक्षित जैव क्षेत्र होंगे इनकी घोषणा वनस्पति जात और प्राणी जात की कुछ विशिष्ट जातियों के लिए नहीं किया जाता है, बल्कि ये सभी के लिए किया जाता है। उस क्षेत्र में जितने भी आपके वनस्पति और जीव पाए जाएंगे सबका संरक्षण एक साथ होगा, कुछ का नहीं होगा। जैवमंडल आरक्षित क्षेत्रों में सभी का एक साथ संरक्षण किया जाता है, वनस्पतियों का भी और जीवों का भी, कुछ प्रजातियों का नहीं बल्कि सभी का एक साथ एक बराबर का संरक्षण दिया जाता है, कोई भेदभाव नहीं किया जाता, इसलिए गलत हो गया। तीसरा बिल्कुल सही है, वन्यजीव अभ्यारण्य में सीमित जीवी हस्तक्षेप की अनुमति है। वन्यजीव अभ्यारण्य में आप सीमित जीवी हस्तक्षेप कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप यहाँ नहीं कर सकते। राष्ट्रीय उद्यान में तो बिल्कुल भी नहीं हस्तक्षेप कर सकते हैं आप। यहाँ पे तो आप थोड़ा पर्यटन भी कर सकते हैं, आप यहाँ के उत्पाद का थोड़ा सा यूज भी कर सकते हैं, यहाँ पे थोड़ा शोध रिसर्च कर सकते हैं, लेकिन राष्ट्रीय उद्यान में तो बिल्कुल भी इजाज़त नहीं है। मैंने आप लोगों को ये सारी चीज़ें पढ़ाई हैं। तो आपका पहला तीसरा सही है, दूसरा सही नहीं है, क्योंकि आरक्षित क्षेत्र में सभी को समान रूप से संरक्षण दिया जाता है, कुछ विशेष जातियों को नहीं। अगला क्वेश्चन भी आपका देखिए बच्चा लोग इंपॉर्टेंट है, निम्न में से कौन सा है जो सही सुमेलित नहीं है? कह रहा है नोकरेक मेघालय में है, दूसरा कह रहा है मानस असम में है, तीसरा कह रहा है दिहांग देबांग अरुणाचल प्रदेश में है, चौथा कह रहा है अगस्ता मलाई केरल में है, पांचवा कह रहा है कोई भी गलत नहीं है, यानी कि सभी सही हैं। बताएंगे बच्चा लोग आपके हिसाब से कौन सा है जो सत्य नहीं है, कौन सा है जो गलत है। चलिए देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं इसका, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है और आप सभी को इसका उत्तर पता होगा कि यहाँ पे सारी बातें जो हैं वो सत्य हैं, कोई भी गलत नहीं है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर फाइव बिल्कुल सही है। नोकरेक मेघालय में है, आयोग ने कई बार पूछा है। मानस आप सभी को पता है असम में है, दिहांग दिबांग ये अरुणाचल का है, अगस्ता मलाई आपके केरल का है। सारी बातें एकदम सुमेलित है, कोई भी गलत नहीं है।
आपका अगला क्वेश्चन, और ये भी देखिए आयोग के द्वारा पूछा हुआ है, कह रहा है एम श्री श्रिप्स शब्द कभी-कभी समाचार पत्रों में या समाचारों में देखने को मिलता है, ये किस संदर्भ में आता है? पहला कह रहा है प्राण वन्य प्राणीजात का बंध प्रजनन, दूसरा कह रहा है बाघ अभ्यारण्यों का रख रखाव, तीसरा कह रहा है स्वदेशी उपग्रह दिक् चालन प्रणाली, और चौथा कह रहा है राष्ट्रीय राजमार्गों की सुरक्षा। ये आयोग के द्वारा पूछा गया है बेटी, और मैंने आप लोगों को ये क्लास में करवाया भी है, तो आप लोगों को याद होगा कि ये किससे संबंधित था। मैंने आप लोग को बताया था कि ये क्या था, तो ये क्या है, ये आपके बाघों से संबंधित है। अभ्यारण्यों के रख रखाव के लिए एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया गया था ना, तो आपका ऑप्शन नंबर जो दो है ये बिल्कुल सही है, इसको याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन है जो सत्य नहीं है? इनमें से कौन सा कथन है जो सत्य नहीं है आपको वो बताना है। पहला कह रहा है एक सींग वाले गैंडे सिर्फ भारत में पाए जाते हैं। दूसरा कह रहा है इनकी कम होती संख्या के कारण उन्नीस सौ सत्तासी में गैंडा परियोजना प्रारंभ किया गया। तीसरा कह रहा है 1970 के दशक में कस्तूरी मृग परियोजना प्रारंभ की गई थी। चौथा कह रहा है भारतीय पशु कल्याण बोर्ड सांविधिक सलाहकार निकाय है। पांचवा कह रहा है उपरोक्त में से कोई भी गलत नहीं है, यानी कि सभी सत्य हैं। चलिए देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं। आपके सारे पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपको निश्चित ही इसके बारे में जानकारी भी होगा क्योंकि मैंने आप लोगों को पढ़ाया था। अगर आपको याद है तो एक और भी इसके साथ साथ उत्तर दीजिएगा। फिलहाल इसको मैं बता दे रही हूँ कि इसमें कोई भी गलत नहीं है, यानी कि सभी सही हैं। एक सींग वाले गैंडे सिर्फ भारत में पाए जाते हैं और इनकी संख्या घट रही थी, इसीलिए गैंडा परियोजना सतासी में आया था और 1970 के दशक में कस्तूरी मृग परियोजना भी लाया गया। और जो आपका भारतीय पशु कल्याण बोर्ड है ये एक सांविधिक सलाहकारी निकाय है। आपको बताना है कि हंगुल जो कि एक हिरन की प्रजाति है, हंगुल ये भारत में कौन से क्षेत्र में पाए जाते हैं, कौन से अभ्यारण्य में पाए जाते हैं या राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं हंगुल, बताएंगे बच्चा लोग, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। ये क्वेश्चन भी आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कह रहा कौन सा कथन है जो सत्य नहीं है, इसमें से कौन सा है जो सत्य नहीं है आपको वो बताना है। और चलिए दीजिएगा जवाब। तो हंगुल मैंने आप लोगों को बताया था कश्मीर के दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान में मिलते हैं ना, दाचीग्राम। ये क्वेश्चन बहुत बार आया है, आयोग के द्वारा पूछा गया है। दाचीग्राम कहिए या दाचीगाम कहिए, यहाँ पे आपकी हंगुल पाए जाते हैं जो कि आपके हिरन की ही एक प्रजाति है, काफ़ी फेमस प्रजाति है और ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। चलिए देखते हैं क्या उत्तर देने वाले हैं आप लोग इसका। कह रहा माइक का उद्देश्य हाथियों की अवैध हत्या की प्रवृत्ति को का आकलन करना था। दूसरा कह रहा है गंगा डॉल्फिन को वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची फर्स्ट में रखा गया है। तीसरा कह रहा है ऑलिव रिडले व अन्य कछुओं की संकटग्रस्त प्रजाति के संरक्षण के लिए यूएनडीपी साझेदार है। चौथा कह रहा है भारतीय भूमिका, अच्छा भारतीय भूमिका वह सकरा गलियारा, ये कह रहा है आपका यहाँ पे होगा ये वो पतला सकरा गल, गलियारा जो पर्यावरण का या जंगल का जो पतला सकरा गलियारा होता है, जो हाथियों के द्वारा एक बृहद पर्यावरण को मतलब जो हाथियों को एक बृहद पर्यावरण से जोड़ते हैं, हाथी गलियारा कहलाता है। तो ये मैंने आप लोगों को बताया था कि जब कोई मतलब पर्यावरण का या कहिए भूमि का वह सकरा गलियारा, या यहाँ पे मैंने भारतीय कर दिया, यहाँ पे होना चाहिए था भूमिका, भूमिका, भूमि यानी कि लैंड का, भूमि का वह सकरा गलियारा या रास्ता जो हाथियों को एक बृहद पर्यावरण से जोड़ता है, हाथी गलियारा कहलाता है। पांचवा कह रहा उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। आपको बताना है कि आपका क्या हो जाएगा, यानी कि कौन सा है जो सत्य नहीं है। और ये सारे पॉइंट आपके पढ़े हुए हैं, कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपने ना पढ़ा हो। तो याद रखेंगे बच्चा लोग क्या हो जाएगा, सारी बातें एकदम करेक्ट हैं। माइक जो है ये हाथियों की अवैध हत्या को रोकने के लिए लाया गया था। माइक आपको बताया था मैंने क्लास में। गंगा डॉल्फिन को वन्यजीव संरक्षण अधिनियम बहत्तर की सूची एक में रखा गया है, यानी कि ये अति संकटग्रस्त है, इसको बहुत ज़्यादा संरक्षण दिया गया, इसका आप शिकार नहीं कर सकते, व्यापार नहीं कर सकते हैं। और ओलिव रिडले जो है कछुआ, इसको भारत और आपका यू एन ई पी ये दोनों संरक्षण देते हैं। और भूमि का वह पतला सकरा भाग या गलियारा या रास्ता जो बड़े पर्यावरण को जोड़ता है वो हाथी गलियारा कहलाता है। इसलिए आपकी सारी बातें बिल्कुल करेक्ट हैं। आपको एक और क्वेश्चन का उत्तर देना है कि जो सेब कार्यक्रम है ये किसके लिए लाया गया था? एस ए वी ई सेब कार्यक्रम किन किस जीव के संरक्षण के लिए लाया गया था? मैंने क्लास में आप लोगों को पढ़ाया था सेब जो है कार्यक्रम किसके लिए लाया गया था बच्चा लोग? ये सेविंग, इसका फुल फॉर्म था saving Asia's vultures from ex extracting, यानी कि मतलब उनके जो उनको जो नुकसान हो रहा था उसको बचाने के लिए। तो क्या हो जाएगा आपका? गिद्ध को संरक्षण देने के लिए सेब प्रोग्राम लाया गया था। सेब जो प्रोग्राम है ये गिद्धों को संरक्षण देने के लिए लाया गया था। याद रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिलहाल आपको बताना है भारतीय वन्यजीव संस्थान कहाँ पे है। भारतीय वन्यजीव संस्थान कहाँ पर है? कह रहा देहरादून, कोलकाता, दिल्ली और लखनऊ। आप सभी को पता होगा, चूँकि आयोग ने ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा हुआ है, तो जो सही हो जाएगा वो आपका कौन सा सही है आप सभी को पता, ऑप्शन नंबर फर्स्ट एकदम करेक्ट है। देहरादून में ही तो है भारतीय वन्यजीव संरक्षण या कहिए भारतीय वन्यजीव संस्थान। ये क्वेश्चन आयोग ने बहुत बार पूछा हुआ है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? इसमें से कौन सा कथन है जो सत्य नहीं है? जो सत्य नहीं है वो आपको बताना है। पहला कह रहा है भारत सरकार ने बाघों को संरक्षित करने के लिए 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर कार्यक्रम शुरू किया। दूसरा कह रहा है राष्ट्रीय टाइगर संरक्षण प्राधिकरण पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अंतर्गत गठित एक सांविधिक निकाय है। तीसरा कह रहा है बाघों की गणना दो प्रकार से की जाती है। एक आपका कह रहा है पहला कह रहा है पगमार्क और दूसरा कह रहा है पगमार्क विधि और दूसरा कह रहा है कैमरा ट्रिप विधि। चौथा कह रहा है प्रोजेक्ट एलिफेंट उन्नीस सौ बानवे में राज्य सरकार द्वारा हाथियों की संख्या बढ़ाने तथा उसके प्राकृतिक आवास क्षेत्र में उनको प्रतिस्थापित करने के लिए शुरू किया गया था। पांचवा कह रहा है कोई भी गलत नहीं है, यानी कि सभी सही हैं। जो सत्य नहीं है वो आपको बताना है और आप सभी को इसका उत्तर पता होना चाहिए कि कौन सा है जो आपका सत्य नहीं है। तो याद रखेंगे बच्चा लोग आपका क्या है जो कि सही हो जाएगा, यानी कि जो सत्य नहीं है तो आपका केवल और केवल जो गलत है वो है ऑप्शन नंबर फोर। और ऑप्शन नंबर फोर में क्या है, यहाँ पे राज्य की जगह केंद्र सरकार कर दीजिए, पूरा स्टेटमेंट एकदम करेक्ट है। प्रोजेक्ट एलिफेंट उन्नीस सौ बानवे में केंद्र सरकार द्वारा हाथी की संख्या बढ़ाने तथा उसके प्राकृतिक आवास क्षेत्र में उसको प्रतिस्थापित करने के लिए शुरू किया गया था। राज्य की जगह केंद्र कर दीजिए, एकदम हंड्रेड परसेंट सही है। पहला बिल्कुल सही है कि बाघों के संरक्षण के लिए उन्नीस सौ तिहत्तर में बाघ प्रोजेक्ट या टाइगर प्रोजेक्ट लाया गया था। और राष्ट्रीय टाइगर संरक्षण प्राधिकरण ये क्या है, ये पर्यावरण और जलवायु मंत्रालय के अंतर्गत एक सांविधिक निकाय है टाइगर संरक्षण प्राधिकरण। और बाघों की गणना दो तरह से होता है, पगमार्क विधि और कैमरा ट्रिप विधि। ये प्राचीन विधि है जो बाघों के पदों के चिन्हों को गिन के गिना जाता है, काउंट किया जाता है। और ये आधुनिक विधि है जो एथेंटिक विधि है। इसमें गलत हो गया है, ये राज्य की जगह केंद्र कर देंगे तो पूरी बातें बिल्कुल करेक्ट हैं। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, और आज का लास्ट क्वेश्चन है, काफ़ी शानदार क्वेश्चन है। कौन सा है जो सत्य नहीं है? जो सत्य नहीं है वो आपको बताना है और आपके सामने देखिए इतने सारे ऑप्शन हैं। पहला कह रहा है भारत में सबसे पहले कच्छ की खाड़ी को समुद्री राष्ट्रीय पार्क घोषित किया गया था, क्या ये बात सत्य है? दूसरा कह रहा है गहिरमाथा समुद्री घड़ियाल प्रजनन के लिए प्रसिद्ध है। तीसरा कह रहा है पवित्र उपवन ऐसे क्षेत्र होते हैं जिन्हें लोगों की आस्था और उनके प्राकृतिक जो है लगाव के कारण संरक्षित किया जाता है। चौथा कह रहा है यूनेस्को ने 1971 में जैव विविधता के संरक्षण हेतु मानव एवं जैव मंडल कार्यक्रम की शुरुआत की। और पांचवा कह रहा है जैव मंडल क्षेत्र के अंतर्गत स्थानीय जलीय तथा तटीय पारितंत्र आ मतलब सभी आते हैं। छठा कह रहा है जैव मंडल आगार क्रोड बफर और संक्रमण क्षेत्र में बांटा जा बांटा जाता है। सातवां कह रहा है कोई भी गलत नहीं है, यानी कि सभी सत्य हैं।
चलिए बच्चा लोग, क्या हो जाएगा आपके हिसाब से? यहाँ पे पूछ रहा है कौन सा है जो सत्य नहीं है। आपके सामने इतने सारे ऑप्शन हैं, आपको बताना इसमें से आपके हिसाब से क्या है जो हो जाएगा, कौन सा आपको लग रहा है कि वो सत्य नहीं है। फटाफट उत्तर दीजिएगा, कौन सा आपको सत्य नहीं लग रहा है। तो याद रखेंगे आपका कौन सा है जो सत्य नहीं है। बहुत ही आसान है और आप लोगों को मैंने पढ़ाया भी है, तो आप लोगों को याद भी होना चाहिए कि आपका जो सत्य नहीं है वो क्या हो जाएगा। वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर टू, क्योंकि जो गहिर माथा है ये ओलिव रिडले के संरक्षण के लिए बनाया गया, ओलिव रिडले के संरक्षण के लिए है, ये घड़ियालों के लिए नहीं है। घड़ियालों के लिए भीतरकनिका है, आज ही के क्लास में बताई हूँ, इसलिए ये गलत हो गया। पहला बिल्कुल सही है कि भारत का सबसे पहला कच्छ की खाड़ी को समुद्री राष्ट्रीय पार्क घोषित किया गया था। तीसरा भी सही है कि पवित्र उपवन ऐसे क्षेत्र को कहते हैं जहां लोगों की आस्था और उनके प्राकृतिक लगाव के कारण संरक्षित किया जाता है। चौथा भी देखिए, यूनेस्को ने 1971 में जैव विविधता के संरक्षण हेतु मानव एवं जैव मंडल कार्यक्रम शुरू किया था, मैब। आज ही के क्लास में देखा था आपने, पहला ऑप्शन गलत हो गया था क्योंकि वहाँ पे आपका यूनेस्को नहीं दिया था, यूनेस्को की जगह पे आईयूसीएन दिया था, इसलिए आपका गलत हो गया था। मैंने उसका उत्तर वहाँ नहीं बताया ताकि आप लोग लास्ट में इसको देख सकें। पांचवा आपका एकदम सही है कि आपके जैवमंडल क्षेत्र में स्थल भी आता है, जल भी आता है, तटीय पारितंत्र भी आते हैं, सभी आ जाते हैं। और जैवमंडल को तीन भागों में बांटा जाता है, एक आपका क्रोड होता है, एक आपका बफर होता है और एक आपका संक्रमण वाला इलाका होता है। सारी चीज़ें मैंने पढ़ाई हैं आप लोगों को। तो बच्चा लोग जो गलत है वो केवल और केवल यहाँ पे घड़ियाल की जगह ओलिव रिडले कछुआ कर दीजिए, एकदम करेक्ट हो जाएगा। बाकी बातें एकदम सही हैं। उम्मीद है कि ये शानदार प्रश्नों का संग्रह आप लोगों को अच्छा लगा होगा। हमारी मेहनत आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अगर आप लोगों को और भी कोई ज़रूरत है तो भी कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, अगर कोई सुझाव है तो भी कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। आपकी बातों का पूरा वेलकम है, स्वागत है। आप अपनी बातों को बेझिझक लिख सकते हैं बच्चा लोग। तो आज के लिए इतना ही, फिर हम लोग मिलेंगे ऐसे ही शानदार प्रश्नों के साथ और ढेर सारी नई बातों को भी सीखेंगे, पुरानी चीज़ों का रिवीजन करेंगे, क्योंकि पुरानी चीज़ों का रिवीजन बहुत ज़रूरी है, अन्यथा सारी चीज़ें भूल जाएंगी। तो चलिए रहने देते हैं, फिर मिलेंगे। Thank you, thank you so much.